नमस्कार किसान भाइयों, ये जो हल्दी है, ये लगडन है। ये लगडन हल्द हमने मेघालय से हमारे जो सुनील गुंजार है, पुणे पुणे वाले जो मित्र है, वो मित्र ने हमको दिया था उसका वैरायटी। वो मेघालय में उनकी सासुरवाड़ी है, ग्रैंडफादर है उधर उनकी। उनके तरफ़ से जाने के बाद वो उन्होंने हमको ये लगडन दिया था। तो इसके लिए हमने इधर बुआई की है। तो ये सबसे धीमी लगाई थी हमने, बहुत बाद में लगाई थी। पूरा हल्दी का लगाने के बाद बहुत ही अच्छा क्वालिटी आया है। ये हल्दी का वैशिष्ट्य बहुत गूगल पे जाने के बाद आपको मिल जाएगा। तो ये हल्दी हमने लगाने के बाद इसको देखो, हम कैसा भी इसमें खरपतवार, खरपतनाशक यूज़ नहीं करते। ये देखो, इसमें पूरा घास आया है, पूरा खरपत आया है, ये देखो। तो हमें इसमें कुछ भी यूज़ नहीं करते, खरपतवार कैसा भी यूज़ नहीं करते, कौन सा ही केमिकल करते नहीं। तो इसको अभी तक मैंने तीन चार बार, पाँच छः बार हो गया कि आ, हमने इसमें जीवामृत डाला है। हमारा जो एक चमत्कारिक का अमृत बना है वो भी इसमें डाला है। और अभी अलग अलग निविष्ट का प्रयोग करते जा रहे हैं। तो अभी ये हमारे कम से कम इसकी हाइट दो ढाई फीट हो गई है। दो ढाई फीट हो गई है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी है, बहुत ही अच्छी ग्रोथ है इस हल्दी की। ये देखो इधर हमने क्या किया है, कोकन से केली का बनाना का ये लाया है, प्लांट लगाया है, ऐसा दो लगा है, उधर एक है वो देखो छोटा और इधर। तो ऐसा हमारे बगीचा में ये देखो, ऐसा ये लगडन का हल्दी का प्लांटेशन बहुत ही बढ़िया आ गया है। ये देखो अभी ये कोकन का इधर भी बनाना है, उसको देसी बनाना बोलेंगे, ये लगाया है। और ऐसा पंचस्तरीय मॉडल में हमने क्या किया है, ये लगडन लगाई है। अभी आपको मैं चमत्कारिक दिखाऊंगा हमारा नेचुरल फ्रूट अंजीर। ये अंजीर का देखो उत्पादन कैसा है, देखो अंजीर कितना आया है। ये अंजीर का उत्पादन है, बहुत ही बड़ा अंजीर आया है। ये हमारा एप्पल का पेड़ है, एप्पल भी बहुत बड़े आए थे, अभी ख़त्म हो गए हैं। इस तरह से ये ये हल्दी का प्लांट, पंचस्तरीय का प्लांट में हमने ये लगाया है। ये हल्दी का वैशिष्ट्य हम आप जाके गूगल में देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।